Study IQ YouTube channel जैसा जो Adarsh Gupta Sir पढ़ाते हैं उनके जैसा Animated Map हम लोग अपने PPT में कैसे लगा सकते हैं, इसके बारे में सर हमें डिटेल में बताएं। तो चलिए दोस्तों हम लोग जानते हैं कि इस तरह का Animated Map Video हम लोग कैसे बना सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह का वीडियो जब हमारा ऑडियंस इस चैनल पे देखता है तो वो हमसे सवाल करता है इस तरह का Animated Map Video हम कैसे बना सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप study iq जैसा Animated Map Video कैसे बना सकते हैं। या तो दोस्तों इनके वीडियो में जिस तरह का ट्रांजैक्शन होता है, एनिमेशन होता है, इस तरह का एनिमेशन और ट्रांजैक्शन आप अपनी वीडियो में कैसे लगा सकते हैं। दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, जानने और सीखने के लिए दोस्तों अगर आप सीरियस हैं तो दोस्तों आप इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहिए, देखते रहिए और सीखते रहिए। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं और हम जानते हैं कि इस तरह का Animated Map educational video हम कैसे बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल EdTech Mitra। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों अभी जो आप इस वीडियो में देख पा रहे हैं, ठीक है, ये अभी आप क्या देख रहे हैं कि बैकग्राउंड में एक वीडियो चल रहा है। तो इसमें आप देखेंगे कि यहाँ पे क्या हो रहा है कि बैकग्राउंड में एक वीडियो चल रहा है, उसके ऊपर ये जो है कुछ इमेज आ रहे हैं। ठीक है, ये कभी ऊपर से आता है, कभी लेफ्ट से आता है, कभी राइट से आता है। तो इस तरह की चीजें यहाँ पे एनिमेट होते रहता है। यहाँ पे चलिए हम लोग प्ले करके देखते हैं। ये बीच में जूम होकर के आया, ये जूम इफेक्ट है। दूसरा यहाँ पे देखिए एक साइड में चला गया, ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पे ये चीजें आ रही है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं कि स्लाइड में जो है पीछे बैकग्राउंड में कुछ वीडियो चल रहे हैं और उसके ऊपर जो है ये सारी चीजें आ रहे हैं। तो ये तो दोस्तों आप जो देख पा रहे हैं ये PPT में बना हुआ है, लेकिन ये जो आप Animated Map देख पा रहे हैं, ठीक है, ये जो अभी आप देख रहे हैं, ये जो Animated Map आपको यहाँ पे शो हो रहा है, तो दोस्तों ये आपका PPT में नहीं बन सकता है। ठीक है, इस तरह का Animated Map जो है आप PPT में नहीं बना सकते हैं। दोस्तों मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि अगर आपको PPT बनाना सीखना है तो दोस्तों वो मैं आपको हर तरह का PPT बनाना सिखा सकता हूँ। जैसे कि अभी यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, जैसे कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि स्लाइड में जो है एक इमेज इंसर्ट करवाया है, इसके अलावा यहाँ पे कुछ भी नहीं है। आगे हम लोग समझते हैं कि इसमें क्या है। देखिए अभी ये हमारा स्लाइड है और स्लाइड के ऊपर उन्होंने यहाँ पे देख सकते हैं कि स्लाइड के ऊपर जो है एक शेप इंसर्ट करवाया है और शेप के अंदर फिर जो है एक इमेज इंसर्ट करवाया है और साथ ही यहाँ पे एक इफेक्ट ऐड किया है, यानी कि बैकग्राउंड को यहाँ पे क्या किया है, ब्लर कर दिया गया है। ठीक है, तो ये सारी चीजें जो दोस्तों PPT में जो बनने का है वो सभी चीजें मैं सिखा सकता हूँ। लेकिन जो इम्पोर्टेंट चीज है जो कि आप लोग हमसे बार बार पूछते हैं कि Animated Map हम कैसे बना सकते हैं, हम अपनी वीडियो में Animated Map कैसे लगा सकते हैं, जैसे इस वीडियो में दिखाया गया है, सर उस पर हमें डिटेल में बताएं। तो देखिए दोस्तों मैं आपको कहना चाहूँगा कि इस तरह का Animated Map जो है आप पावर पॉइंट में तो नहीं बना सकते हैं। अगर आपको इस तरह का Animated Map Video बनाना है तो दोस्तों इसके लिए आपको आफ्टर इफेक्ट सीखना होगा। और साथ ही दोस्तों अगर आपको इस तरह की वीडियो एडिटिंग करना है तो इसके लिए आपको एडोबी प्रीमियर प्रो सीखना होगा। यानी कि दोस्तों आपको दो सॉफ्टवेयर सीखने पड़ेंगे। पहला हो गया एडोबी प्रीमियर प्रो, जिसमें आप अपने वीडियो को एडिट करेंगे। दूसरा दोस्तों आपको एडोबी आफ्टर इफेक्ट सॉफ्टवेयर सीखना पड़ेगा, जिसके थ्रू दोस्तों आप इस तरह का ट्रांजैक्शन और एनिमेशन अपने वीडियो में लगा पाएंगे। दोस्तों यहाँ पे आप जो वीडियो में देख पा रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे जो आप यहाँ पे Animated Map देख पा रहे हैं, ये दोस्तों आफ्टर इफेक्ट में बनाया गया है, ठीक है। आपने शायद कभी नोटिस किया हो या नहीं किया हो, मैं इस वीडियो को थोड़ा सा जूम करता हूँ। दोस्तों जब आप इनकी वीडियो को देखेंगे और इसे जब आप फुल स्क्रीन करेंगे तो दोस्तों आप नीचे में पाएंगे कि यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे कुछ वाटर मार्क आ रहा है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि 2022 Microsoft corporation earth star geographics SIO, ठीक है। ये दोस्तों वेबसाइट का जो है वाटर मार्क है। आप अगर ये लिख करके गूगल में सर्च करेंगे तो आप उस वेबसाइट पे चले जाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग इस चीज को सर्च करते हैं। देखिए मैंने पहले भी लिख करके सर्च किया था Microsoft corporation earth star geographics SIO, ठीक है, SIO ही है, हाँ SIO, ठीक है। तो ये चीजें लिख करके दोस्तों जब आप गूगल में सर्च करेंगे तो दोस्तों जब आप ये चीजें लिख करके गूगल में सर्च करेंगे तो आप उस वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको वो वेबसाइट मिल जाता है 2022 Microsoft corporation earth star geographics SIO। दोस्तों आप इस पे क्लिक करेंगे। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपको जो है इस तरह का मैप यहाँ पे शो हो जाएगा। यहाँ से दोस्तों आप जो है मैप को अपने सॉफ्टवेयर में एम्बेड कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप चाहें तो इसे PPT में एम्बेड कर सकते हैं, ठीक है, या तो दोस्तों आप चाहें तो किसी अदर सॉफ्टवेयर में अगर इसका प्लगइन्स आता है तो उसे यूज करके दोस्तों आप अपना वीडियो में इस तरह का इफेक्ट लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से दोस्तों इस तरह की चीजें जो है आप ले सकते हैं अपनी वीडियो में यूज करने के लिए, ठीक है। इसके लिए दोस्तों पहली बात तो ये है कि आपके पास थोड़ा सा अच्छा इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। यानी कि दोस्तों जब तक आपके पास एक अच्छा इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं होगा, जब तक आपके इंटरनेट स्पीड अच्छा नहीं होगा, तब तक दोस्तों आप इसे अच्छे से यूज नहीं कर पाएंगे। अभी आप देख पा रहे हैं दोस्तों कि ये जो है हमारे ब्राउजर में हाफ पेज ही ओपन हुआ है। यहाँ पे देखिए ये जो है धीरे धीरे ओपन हो रहा है। यहाँ से दोस्तों मैं थ्री डॉट पे क्लिक करके इसे फुल स्क्रीन कर लेता हूँ।
ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि ये चीजें जो है इस तरह से आ रहा है। अब ये फुल स्क्रीन आ रहा है, लेकिन जैसे दोस्तों यहाँ से मैं इसे जूम इन करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ जो है वाइट वाइट आ जा रहा है। क्यों? क्योंकि दोस्तों मेरे पास उस तरह का अच्छा इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है, हमारा जो है इंटरनेट स्पीड अच्छा नहीं है, इसलिए यहाँ पे इस तरह का आ गया है। ठीक है, तो दोस्तों अगर आप इस तरह का चीजें अपने वीडियो में ऐड करना चाहते हैं तो सबसे पहली बात तो दोस्तों आपके पास एक अच्छा इंटरनेट कनेक्टिविटी होनी चाहिए। यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे इस तरह से आ गया है। इस तरह से आप धीरे धीरे करेंगे और फिर इसे रिकॉर्ड करेंगे। ठीक है, इस तरह से आप चीज़ों को दिखा सकते हैं अपनी वीडियो में और इसे रिकॉर्ड कर सकते हैं और फिर दोस्तों एडिटिंग के समय जो है आप इसे अपने वीडियो में यूज करेंगे। यही चीज़ें दोस्तों आपको जो है उनके वीडियो में दिखाया जाता है। लेकिन ये सारी चीज़ें अच्छे से हम कैसे अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं, कैसे अपने वीडियो में इसे लगा सकते हैं, किस तरह से हम वीडियो एडिटिंग करेंगे ताकि हमारे वीडियो में ये सारी चीज़ें लग जाएगी और सेम टू सेम हम इस तरह का एनिमेशन और इफेक्ट अपने वीडियो में यूज कर पाएंगे। अगर आपको दोस्तों ये चीज़ें सीखना है तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, गूगल ब्राउजर ओपन कर लेना है, या तो दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन में यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ठीक है, B double O N E bone L O V E S loves video. जैसे दोस्तों आप YouTube में बोन्स लव्स वीडियो लिख करके सर्च करेंगे तो आपके सामने एक चैनल आएगा। ठीक है, इस तरह का लोगो रहेगा। इसके दोस्तों ज़्यादा सब्सक्राइबर नहीं है। ठीक है, बट आपको यहाँ से जो है वो सारी चीज़ें सीखने को मिलेगा कि आप अपने वीडियो में कैसे Animated Map अपने वीडियो में लगा सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों इनके चैनल आर्ट में देख सकते हैं कि ये जो है सिर्फ स्पेशली जो है इसी के बारे में ये चैनल है। यहाँ पे दोस्तों आप अबाउट में जाकर के पढ़ सकते हैं कि इनके चैनल पे क्या जो है देखने और सीखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पे दोस्तों आप पढ़ सकते हैं कि ये जो है अपने चैनल पे Animated Map बनाना सिखाते हैं और इनका जो भी प्रोजेक्ट फाइल होता है, जो भी प्लगइन्स होता है, जैसे कि मैं PPT बनाता हूँ तो मेरा जो भी प्रोजेक्ट फाइल होता है या जो भी टेम्पलेट होता है मैं अपने स्टोर पे सेल करता हूँ। तो उसी तरह से दोस्तों इनका एक वेबसाइट है जहाँ पे ये अपना प्रोजेक्ट बना करके इन सभी चीज़ों को सेल करते हैं या वहाँ से आप इसके प्रोजेक्ट को Download कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप इनकी वीडियो को देख सकते हैं, इनकी वीडियो में ये सारी चीज़ें सिखाया गया है और इनका जो भी ट्यूटोरियल आता है दोस्तों वो सभी ट्यूटोरियल जो है आफ्टर इफेक्ट सॉफ्टवेयर में बनाया जाता है। तो दोस्तों इसके लिए आपको आफ्टर इफेक्ट सीखना पड़ेगा। अब बात आता है कि सर आफ्टर इफेक्ट कैसे Download करेंगे और इसके लिए सिस्टम रिक्वायरमेंट क्या होती है। तो दोस्तों अगर आपको ये जानना है तो आप दोस्तों न्यू टैब ओपन करेंगे और उसके बाद दोस्तों आपको गूगल में लिखना है सिस्टम रिक्वायरमेंट।
आफ्टर इफेक्ट, ठीक है, system requirement for Adobe After Effect. दोस्तों आप इस तरह की चीज़ें जैसे लिख करके सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे दिखा देगा कि आपके पास जो सिस्टम होना चाहिए, जो आपके पास लैपटॉप या पीसी होना चाहिए, उनका कॉन्फ़िगरेशन क्या होना चाहिए। तो यहाँ पे दोस्तों आपको वो सारी चीज़ें पढ़ने को मिल जाएगा कि आपके पास प्रोसेसर किस तरह का होना चाहिए, ठीक है। आपका सिस्टम जो होगा वो 64 बिट का होना चाहिए, यानी कि 64 बिट सपोर्ट करता हो। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि आप विंडो 7 में भी ये सारी चीज़ें कर सकते हैं, ठीक है। विंडो 8, विंडो 10 कोई भी हो उसमें कर सकते हैं। और मिनिमम रैम जो है वो चार जी बी होना चाहिए, ठीक है, लेकिन आठ जी बी अगर रहता है तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और बाकी दोस्तों यहाँ पे मोर आइटम पे क्लिक करेंगे तो आपको वो सारी चीज़ें पढ़ने और जानने को मिल जाएगा कि अगर आपके पास इस तरह का सिस्टम है, इस तरह का कॉन्फ़िगरेशन वाला आपके पास पीसी है, तो दोस्तों आप उसमें जो है बहुत ही आराम से Adobe After Premiere Pro download करके इंस्टॉल कर सकते हैं। बाकी दोस्तों इसके प्राइस वगैरह के बारे में जानना हो, रिसर्च करना हो तो दोस्तों आप जो है गूगल कर सकते हैं कि एडोबी आफ्टर प्रीमियर प्रो जो सॉफ्टवेयर है उसका मंथली प्राइस क्या है या अर्ली सब्सक्रिप्शन कितना है, वो सारी चीज़ें दोस्तों आपको गूगल से जानने को मिल जाएगा। अगर दोस्तों आप अगर इन सभी चीज़ों के लिए सक्षम हैं, अगर आप करने के लिए तैयार हैं तो दोस्तों आप जो है बेझिझक कर सकते हैं। देखिए दोस्तों मैं यही कहूँगा कि ये सारी चीज़ें मैं नहीं सिखा सकता, क्योंकि दोस्तों मेरे पास तो ना ही इस कॉन्फ़िगरेशन का पीसी है और ना ही दोस्तों मुझे आफ्टर इफेक्ट का नॉलेज है, ठीक है। अगर इन फ्यूचर मुझे लगा, अगर मेरे पास ये साधन होता है, ठीक है, अगर मेरे पास रिसोर्सेस होते हैं, अगर आप लोगों का प्यार और सपोर्ट रहा, मेरा चैनल ग्रो करता है, मैं अर्निंग करूंगा। और उसके बाद दोस्तों अगर मैं इस तरह का एक अच्छा पीसी बिल्ड करता हूं या एक अच्छा पीसी खरीदता हूं तो दोस्तों उसमें मैं आफ्टर इफेक्ट और प्रीमियर प्रो जरूर सीखूंगा। अगर मैं सीख गया तो उसके बाद दोस्तों आप लोगों को भी ये सारी चीज़ें जरूर सिखाऊंगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों थोड़ा सा डिफिकल्ट है। अगर आपके पास बजट है, अगर आप इन सब चीज़ों के लिए सक्षम हैं तो दोस्तों आप ये सारी चीज़ें सीख सकते हैं, कर सकते हैं। दोस्तों जो चीज़ें मुझे नहीं आता है तो दोस्तों वो मैं आपको नहीं सिखा सकता हूँ, और अगर जो चीज़ें मुझे नहीं आता है लेकिन आप वो चीज़ें सीखना चाहते हैं तो दोस्तों ये मैं ज़रूर बता सकता हूँ कि ये चीज़ें आप बेहतर तरीके से कहाँ से सीख सकते हैं, ठीक है। अब एक चीज़ और है दोस्तों कि आपको इस चैनल पे जो भी वीडियो या ट्यूटोरियल देखने को मिलेंगे वो सभी इंग्लिश मीडियम में है। अगर आपको आफ्टर इफेक्ट या आपको एडोबी प्रीमियर प्रो में वीडियो एडिटिंग सीखना है, आपको हिंदी समझ में आती है या उर्दू समझ में आता है, तो उसके लिए दोस्तों आप एक चैनल को सर्च कर सकते हैं, जिस यूट्यूब पे सर्च करेंगे जी ए एफ एक्स मेंटोर, दोस्तों आपको यहाँ पे एक पाकिस्तानी चैनल मिल जाता है, ठीक है, इमरान सर का। यहाँ से दोस्तों आप एडोबी का जो भी सॉफ्टवेयर है वो सभी सॉफ्टवेयर दोस्तों आप यहाँ से सीख सकते हैं।
एडोबी के जितने भी सॉफ्टवेयर होते हैं उन सभी के ट्यूटोरियल दोस्तों आपको इस चैनल पे देखने को मिल जाता है। आप इनके प्लेलिस्ट को चेकआउट कर सकते हैं और हिंदी में दोस्तों आप एडोबी प्रीमियर प्रो या आफ्टर इफेक्ट सीख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर आप सिर्फ हिंदी या उर्दू समझते हैं तो आप क्या कर सकते हैं कि सबसे पहले आप G F X mentor YouTube channel से हिंदी में एडोबी प्रीमियर प्रो या आफ्टर इफेक्ट सीख सकते हैं। देन दोस्तों यहाँ से सभी चीज़ें सीखने के बाद जब आपके पास एडोबी प्रीमियर प्रो या आफ्टर इफेक्ट का अच्छा खासा नॉलेज हो जाएगा, उसके बाद दोस्तों आप इस इंग्लिश चैनल पे आ करके, ठीक है, जिसका नाम है बॉर्न लव्स वीडियो, इस चैनल पे आ करके उसके बाद दोस्तों आप बाकी चीज़ों को अच्छे से इंग्लिश में भी सीख सकते हैं और इंग्लिश को भी अच्छे से समझ सकते हैं। क्योंकि दोस्तों आप प्रैक्टिकली स्क्रीन पे आपको दिखाया जाएगा वो सभी चीज़ें तो दोस्तों आप अच्छे से समझ ही पा रहे होंगे। बाकी जो बातें हैं जो ये लोग एक्सप्लेन करेंगे इंग्लिश में उसे भी दोस्तों आप धीरे धीरे समझ सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों अगर आप करना चाहते हैं तो आप इस तरह से कर सकते हैं। मेरे पास जो भी जानकारी थी, जो भी इंफॉर्मेशन था, मैंने आप लोगों को बता दिया है। आई होप कि ये जानकारी, ये ट्यूटोरियल आपको पसंद आया होगा। ठीक है, बाकी पावर पॉइंट में हम कितना बेहतर कर सकते हैं, पावर पॉइंट से कितने अच्छे से हो सकता है, वो सारी चीज़ें दोस्तों मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों अगर आप पावर पॉइंट में ये सारी चीज़ें सीखना चाहते हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर हमारा मनोबल बढ़ाएं। तो चलिए दोस्तों मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।